नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Rajasthan, मैं हूं अम्बेश श्रीवास्तव। देश में लोकसभा चुनाव के दो चरण हो चुके हैं और इसी के साथ Rajasthan में 25 सीटें जो कि हैं उन सभी पर भी मतदान पूरा हो गया है। पिछले दो बार से Rajasthan में पूरी 25 सीटों पर बीजेपी का कब्जा था। इस बार कांग्रेस के साथ कई निर्दलीय उम्मीदवार जो हैं वो बीजेपी को टक्कर देते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब इसमें एक नाम है Ravindra Singh Bhati का। Ravindra Singh Bhati की सीट है बाड़मेर, लेकिन बाड़मेर की सीट पर कांग्रेस के लिए बाड़मेर और बांसवाड़ा सीट दोनों का जिक्र कर लेते हैं, क्योंकि दोनों ही सीट पर जो चुनाव था उस चुनाव में कांग्रेस के लिए बड़ी मुश्किलें आईं और अब क्योंकि चुनाव संपन्न हो गया है उसके बाद कांग्रेस ने अपने दो नेताओं पर कार्रवाई की है। एक नेता जो कि बाड़मेर से जुड़े हुए हैं Ameen Khan, उनको तो निष्कासित कर दिया गया है। वहीं बांसवाड़ा की सीट पर Ganesh Ghogra जो कि आदिवासी समुदाय से कांग्रेस के विधायक रह चुके हैं, उनको जो है कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। क्या कुछ मामला है और इसके अलावा Ravindra Singh Bhati और harish choudhary से जुड़ी एक बड़ी खबर है, उस पर भी बात करेंगे। पहले Ameen Khan और Ganesh Ghogra, जहां कांग्रेस लोकसभा चुनाव में मजबूती के साथ खड़ी होती हुई दिख रही थी, अब उससे पहले उसके नेता छोड़ के जा रहे थे, फिर कुछ पार्टी में अंदरूनी खबरें आईं और अब जब चुनाव संपन्न हो गया है उसके बाद नेताओं पर कार्रवाई, क्या कुछ कांग्रेस के लिए मुश्किल है और क्या कुछ आगे कुछ घटनाक्रम अभी और घटित होना है, इन सब बातों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी सर पुष्कर चौहान सर हैं। पुष्कर सर, Ameen Khan Ganesh Ghogra पर कार्रवाई तब जब पूरा चुनाव संपन्न हो गया है। एक तो पहले आपके नेता छोड़ के जा रहे थे और अब आप पार्टी से निकाल रहे हो।
मैं मैं एक बात बताऊं, मुझे पहली बार लगा कि कांग्रेस कुछ एक्टिव है। छोड़ के जा रहे हैं, दूसरी पार्टी में जा रहे हैं, वो तो समझ में आया। अब दरअसल मैंने बताया ना, अब पूरी कांग्रेस थोड़ा चेंज चेंज ओवर मोड में आई है। ये जो केस है ना, अब वो थोड़ा दिखना चाह रही है कि टेकन फॉर ग्रांटेड मत लीजिए, आप कुछ भी कहेंगे कुछ भी बोलेंगे। और वहाँ पर आपको मालूम है कि अमीन पूर्व विधायक है, उन्होंने विरोध किया था बाड़मेर सीट पे।
बाड़मेर सीट का ही, जी
मुझे लगता है इस देश की अगर पांच बड़ी हॉट सीटों बात की जाएगी तो टॉप फाइव में बाड़मेर जरूर कहीं ना कहीं होगी। मतलब रविंद्र भाटी ने वो तहलका मचा रखा है, गुजरात से लेके Rajasthan से लेके सब जहां कहीं भी।
साउथ तक सर।
कल लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उम्मेद बेनीवाल ने इस इनको घेरा भी है रविंद्र भाटी को, जो आप बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये बाहर के गुंडे लाए, ये बाहर के समर्थक ला के हंगामा किए, अब प्रदर्शन कर रहे हैं कि बेमानी हुई हमारे साथ। मुझे लग रहा है कि जो बाड़मेर में चुनाव था ना, रविंद्र भाटी ने इतना उठा दिया था, इतना उठा दिया था जितना 2014 में जसवंत सिंह नहीं उठा पाए थे निर्दलीय प्रत्याशी रह के। ये एक मुझे लगता है हाल फिलहाल 25-30 सालों में कोई निर्दलीय तो जीता नहीं है वहां।
अब एक एक लाइन इसमें सर और जोड़ देता हूँ कि देखिए, प्रधानमंत्री मोदी अपने जो छः मंत्री हैं Rajasthan में, पांच मंत्रियों की सीटों पर सभा नहीं करते हैं, लेकिन कैलाश चौधरी की सीट पर जाकर उन्हें सभा भी करनी पड़ती है।
हाँ,
और कैलाश सिर्फ मो, मोदी जी नहीं, वहाँ अमित शाह भी गए, वहाँ राजनाथ सिंह भी गए, वहाँ योगी भी गए, वहाँ कंगना रनौत भी गई।
मतलब वो आप नहीं समझे, वो बाड़मेर से मैसेज ये जा रहा था कि क्षत्रिय समाज नाराज है, वो पूरे देश में मैसेज जा रहा था।
बाड़मेर।
और वो गुजरात भी गए रविंद्र भाटी। अब चक्कर क्या है, रविंद्र भाटी का आज का तो है नहीं, वो एबीवीपी जब छात्र संघ के अध्यक्ष की टिकट मांगते हैं तो नहीं बीजेपी देती है, वो जीत के आ जाते हैं। वो बड़ा ये मीम चला, मैं जो ये बता रहा हूँ, वो विधायकी का मांगते हैं, विधायकी का नहीं मिला तो निर्दलीय जीत के चले आए।
जी सर, जी सर।
उन्होंने सांसदी का मांगा, सांसदी का नहीं दिया। बीजेपी असल में दरअसल पार्टी ना किसी कोई भी पार्टी है अगर ठीक ठाक लोकतांत्रिक तरीके से काम कर रही है तो वो किसी एक आदमी को नहीं बढ़ाती। फिर वो ये लगेगा कि अब बाड़मेर में अभी रविंद्र भाटी को दे देते तो वो रविंद्र भाटी चुनाव भी जीतते, लेकिन फिर बाकी पार्टी नगण्य होती, वहां पे बीजेपी नगण्य हो जाती, उसके नेता कुछ भी करते, वो वहां का चेहरा बहुत बड़ा, इसलिए पार्टी बहुत कुछ सोचती। जो आपने रोड शो रैलियों की बात करी तो वहां चक्कर ये अब की मैंने क्यों कहा 543 में 5 सीटें, मतलब आप समझ रहे हैं एक परसेंट सीट जो सबसे हॉट ढूंढी जाए तो उसमें बाड़मेर का नाम है, और चुनाव अभी भी है। तो कांग्रेस भी पीछे दिखना नहीं चाहती है कि भाई हमने कल को जीत आए। ये सारी राजनीति हमेशा भविष्य को लेके की जाती है। अब वो चक्कर क्या है कि कहीं रविंद्र भाटी का सही हो गया दाम तो ठीक है, उम्मेद राम बेनीवाल हार गए चुनाव तो शांत बैठेंगे और ये इधर आ जाए, कल को लेना पड़े, ये सारी जो चीजें रहती ना,
एक सवाल ये करना चाहूँगा, जैसे Ameen Khan को कांग्रेस ने निष्कासित किया, निलंबित किया छः साल के लिए।
निष्का निलंबित किया है अभी।
अब Ravindra Singh Bhati अगर सांसद बन जाते हैं तो क्या Ameen Khan निर्दलीय शिव विधानसभा से चुनाव लड़ेंगे?
हम्म। अब हर आदमी, अब ये है, अब उस समय रविंद्र भाटी जीत जाए ना दे, वो अपने किसी आदमी को दे, समझिए मेरी बात, वो अपने किसी आदमी को दे, कांग्रेस से दिलवाएं, वो if and but है।
जी।
Ameen Khan ने अपना चल कर दिया, उन्होंने इस सीट पे दावेदार ये दिखा दिया कि मैंने रविंद्र भाटी किया, कल को रविंद्र भाटी उनका नाम ही प्रपोज कर दे, मान लीजिए Ameen Khan का, भाई ये और वहां बड़ा अच्छा वो है कि आपने देखा होगा कि उम्मेदाराम बेनीवाल किस कहां से टूट के आए, हनुमान बेनीवाल से।
कैलाश चौधरी को 2019 में चुनाव कौन लड़वा रहा था? हनुमान बेनीवाल
जी।
ना। राजनीति ना
और सीटों अगर सर शिव की बात करें तो देखिए जो Ameen Khan को कांग्रेस ने निष्कासित किया है 2023 में उन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा।
हाँ।
फतेह खान जो कि टिकट मांग रहे थे कांग्रेस से आ, उनको टिकट नहीं दिया, पार्टी ने उनको निष्कासित कर दिया। आ, अब वही फतेह खान कांग्रेस के साथ हैं और Ameen Khan जो है वो पार्टी से बाहर हैं।
तो यही वो ये राजनीति में बड़ा गड़बड़ झाला होता है, झोलमाल होता है। राजनीति मैंने इसीलिए कहा जो ठीक पार्टी होती वो ये डेस्परेट है कांग्रेस Rajasthan में कि कोई कहीं भी मिल जाए, जो मिल जाए उसको साथ रख ले। आप नीतियों पे चलिए, आप अपनी बात करिए। सचिन पायलट इसका एग्जाम्पल है। सचिन पायलट ने आपकी आठ से नौ सीटों पर फोकस किया है, जहां उन्होंने सात आठ टिकट दिलवाए हैं, उसका वो लेखा जोखा लेके जाएंगे, कहेंगे हमें हमारे कहने पर अगर आपने आठ टिकट दिए थे तो आप देख लीजिए।
और उसमें से कई लगभग लगभग टक्कर वाली सीटें भी हैं मानी जा रही हैं इस बार।
अब वही है, कहाँ पीएम मोदी की नौ सभाएं, योगी आदित्यनाथ की आठ सभाएं, दो रोड शो, राज्य अमित शाह की चार जन छह सभाएं और रोड शो।
गृह मंत्री की छह सभाएं, अमित शाह की छः छः सभाएं। हाँ जी।
तो वो मुकाबला था ही नहीं। उन्होंने अपनी पैचेस में बांट लिया था कांग्रेस ने काम कि यहां तुम करो, यहां तुम करो, यहां तुम करो। आपने देखा सुखविंदर रंधावा जो प्रभारी है इतना एक्टिव कभी दिखाई दिए? पूरी सरकार आ चली गई, प्रभारी चेंज हो गए, मल्लिकार्जुन खड़गे अध्यक्ष बन गए, अजय माकन अलग चले गए। मतलब Rajasthan में बहुत कुछ बदला, लेकिन कार्रवाई होते हुए पहली बार दिख रहा है ना आपको।
हाँ जी सर, जैसे लोकसभा चुनाव में। आ, सर अब इसी में बात करते हैं दूसरी बांसवाड़ा की सीट की, क्योंकि वहाँ पे कांग्रेस ने ये सीट छोड़ दी थी राजकुमार राउत के लिए, और जिसको अरविंद डामोर को जो डमी के तौर पर कांग्रेस ने पर्चा भरवाया था, उन्होंने लास्ट मोमेंट पे अपना नामांकन वापस नहीं लिया। कांग्रेस का कोई नेता बांसवाड़ा प्रचार करने नहीं गया राजकुमार राउत के समर्थन में। खैर जो अरविंद डोमार थे जो कांग्रेस के प्रत्याशी थे, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे ऐसी कार्रवाई हुई थी तो चुनाव आयोग ने उनसे नामांकन उनका जो टिकट है वो वापस नहीं लिया कि भाई पर चिन्ह, तो इसलिए वो कांग्रेस के टिकट पर ही लड़े।
चिन्ह।
लेकिन कांग्रेस ने वहाँ पर कोई समर्थन डोमार का नहीं किया। हाँ, रावत राउत का समर्थन किया, लिखित में किया, लेकिन कोई बड़ा नेता प्रचार नहीं करने गया। अब Ganesh Ghogra पर कार्रवाई हुई है कि पार्टी विरोधी आपने समर्थन किया काम किया इसलिए आप पे कार्रवाई हुई है। और Ganesh Ghogra सर आदिवासी नेता हैं, बड़े नेता हैं और कई बार इनकी अदावत जो है वो खुलकर सामने आ चुकी है।
आपको याद है उस समय बड़ा मोबाइल स्विच ऑफ वाला चला था, तो उसमें घोगरा जी भी तो थे ना वहाँ पे।
जी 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 सर, जी सर, जी।
अब देखो कांग्रेस वहाँ पर रिवाइव करने की स्थिति में, हम वही बात आपको बता रहे हैं कि वो चाह रही है हम लड़े। जब से वो सत्तर विधायक उसके आए हैं ना, नहीं तो ये लोग एक्टिव होते अट्ठाईस के लिए छब्बीस के लास्ट में कि अब मुझे प्रदेश अध्यक्ष चाहिए, नहीं मेरा सीएलपी होना चाहिए। ये कांग्रेस में एक बड़ी बीमारी लग चुकी है हर राज्य में। मगर Rajasthan शायद पहल करेगा क्योंकि अब वहाँ सोनिया गांधी भी पहुंची हैं भाई, राज्यसभा से हैं, और सचिन पायलट को ये अब मानिए फ्री हैंड मिला है।
राज्यसभा मेंबर है।
वो जैसे जैसे समय 28 के पास आता जाएगा सचिन स्थापित होते चले जाएंगे।
बिल्कुल सर, वो मैं देखिए मैं तो सर उस दिन से कह रहा हूँ जब छत्तीसगढ़ में राहुल गांधी की न्याय यात्रा थी और चार दिन सचिन पायलट उनके साथ रहे हैं, उसमें सचिन पायलट ने क्या घुट्टी पिलाई है कि उसके बाद से Rajasthan में जिस तरीके से युवा कांग्रेस एक्टिव हुई, गहलोत साइडलाइन होते हैं और उसके बाद टिकट बंटवारे में देखिए जिस तरीके से पायलट की चलती है, ना वहाँ पे नेता प्रतिपक्ष की चल रही है, ना पूर्व मुख्यमंत्री की चल रही है, ना प्रदेश अध्यक्ष की चल रही है। देखिए चाहे वो जयपुर ग्रामीण हो, चाहे वो भरतपुर हो, चाहे वो दौसा हो और चाहे अजमेर में भी जो है करीब पाँच से सात सीटें ऐसी हैं, चाहे झुंझुनू हो, ब्रजेंद्र ओला, चाहे टोंक सवाई माधोपुर जहाँ से पायलट खुद विधायक हैं, वहाँ पे हरीश मीणा को टिकट दिलवाना, तो जो ये टिकटों का बंटवारा हुआ और जिस तरीके से प्रदेश कांग्रेस में यूथ एक्टिव हुआ, युवा कांग्रेस एक्टिव हुई, इवन कि श्रीनिवास बीवी ने तो जयपुर की सभा में कहा था जिस पूर्व मुख्यमंत्री को जाना है, जिन नेताओं को जाना है, उसमें साथ में उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री भी जोड़ दिया था कि जाना है जाए, अब पार्टी को फर्क नहीं पड़ता।
बिल्कुल झुंझुनू हो, सिख, हाँ विधायक, हाँ हाँ, वो ये एक स्टैंड आपको लेना पड़ता है। आ, कब तक रोज अशोक गहलोत, आप पिट के आ रहे हैं ना, आप सत्तर ले आए, आप पचहत्तर ले आए, सरकार तो सौ एक सौ एक पे ही बनेगी ना, तो वो नंबर नहीं ला रहे हैं तो आप पिटे हुए मोहरे, और पिटे हुए मोहरे पे अब कांग्रेस ज़्यादा वो नहीं लगाना चाहती। आप देख रहे हैं क्या हाल है, लड़ाई आपकी बीजेपी से है, Rajasthan की बात नहीं है। आप देखिए आज इंदौर में पर्चा वापस हो गया
जी इंदौर में बताया जा रहा है कि सत्रह साल पुरानी कोई फाइल खुली है और उसके बाद <laughs> पंडित ने।
कांग्रेस कैंडिडेट का। अब वो तो
खैर सर ये तो रहा देखिए कांग्रेस का अंतरकलह, और ये अंतरकलह क्या ख़त्म होने की कगार पर ये इस तरह बढ़ रहा है कि भाई अब इसके बाद चीज़ें समटेंगी और सब कुछ सही हो जाएगा, या फिर आने वाले दिनों में ये और विकराल रूप लेगा और कोई नेताओं पे कार्रवाई होगी, क्योंकि चर्चा और भी बड़े-बड़े नेताओं की है, हम नाम नहीं लेना चाहते हैं। बाड़मेर से एक लेटर वायरल हो रहा है और उस लेटर के जरिए दो गाड़ियों के साथ में नंबर भी वायरल हो रहे हैं, वो जनता सोशल मीडिया पर देख रही है, खैर उस पर हम चर्चा नहीं करेंगे। एक सर चर्चा करेंगे। देखिए Rajasthan में गैंगस्टर्स और गैंग बड़ा मुद्दा हमेशा से रहा है, चाहे वो आनंद पाल का रहा हो, चाहे वो राजू ठेठ रहे हों।
बिल्कुल।
और बीते दिनों विधानसभा चुनाव में आपने देखा किस तरीके से सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या हुई है।
हत्या
उसके बाद भजनलाल सरकार, बीजेपी की सरकार खैर उससे बहुमत में आ जाती, बहुमत मिल जाता है बीजेपी को, उसके बाद सरकार बनती है तो सबसे बड़ा मुद्दा कानून व्यवस्था रहता है, क्योंकि बीजेपी ने पूरे पाँच साल कानून व्यवस्था को मुद्दा बनाया गहलोत सरकार में। लेकिन सर भजनलाल सरकार भी पिछले तीन महीने में अगर देखा जाए, चार महीने होने को आ गए हैं, लेकिन गैंगस्टर्स की धमकी और थ्रेट जो हैं वो रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं।
जारी अब नहीं नहीं, harish chaudhary
अब Ravindra Singh Bhati, रविंद्र सबसे पहले सर Ravindra Singh Bhati को मिलती है और आ, मेरे संवाददाता ध्वज आर्य ने आ, को Ravindra Singh Bhati ने बाकायदा फ़ोन किया, उन्हें बताया। सबसे पहले हमने ये स्टोरी भी करी, आ, उनको मिलती है, उसके बाद harish choudhary को मिलती है। तो सर ये एक इमेज क्रिएट की जा रही है वाकई में Rajasthan में गैंग, मतलब गैंग वार अभी खत्म होने का?
नहीं, गैंग तो आप ये समझिए, ये बीमारी बहुत लॉ एंड ऑर्डर से ज़्यादा ये जिस तरीके से एक्टिव है, आप देखिए ना, अभी यहाँ पे लॉरेंस बिश्नोई है या कोई है, ये सारा कि
ये रोहित गोदारा ने धमकी दी है सर। हाँ जी जी सर,
हम एक बात बता रहे हैं, वहाँ पे एक्टिव जितने हैं गुट, वो बहुत परेशानी कर रहे हैं।
हाँ
सबसे बड़ी बात यह है, वो बहुत परेशान कर रहे हैं सरकारों को, क्योंकि जिस तरीके से गोगामेड़ी की हत्या हुई, घर में घुस के ड्राइंग रूम में मार दिया और फरार। उसके बाद लगातार आप देख ही रहे हैं कि कितने ज़्यादा थ्रेट्स मिल रहे हैं।
थ्रेट्स मिल लगातार।
अब रविंद्र, अच्छा, इसको हल्के में नहीं लेते हैं जो ए, पुलिस प्रशासन है, वो हल्के में नहीं, कल को कोई घटना घट जाएगी तो वो कोई एक छोटी सी हत्या भी ना बहुत बड़ा रूप ले लेती है। और ये लॉ एंड ऑर्डर बहुत ए, ए, समस्या है वहाँ पे। वहाँ पे समस्या ये गैंगस्टर हैं और इसको कहीं ना कहीं कहते हैं कि पीछे से भी समर्थन हो जाता है। वहाँ पर असल में कोई जो खड़ा होता है ना, वो ऐसे खड़ा हो जाता है कि ये कोई जाति उसके साथ लग जाती है, कोई वो
जी सर, इसमें इसमें भी यही मामला आया जो Ravindra Singh Bhati को थ्रेट दिया गया, जो राहुल गोदारा ने धमकी दी है बाकायदा, रोहित गोदारा ने बाकायदा जो पोस्ट किया है उसमें एंगल राजपूतों का ही लिया और उन्होंने कहा कि एक राजपूत को मारा, मतलब सुखदेव सिंह गोगामेड़ी को।
रोहित गोदारा ने।
अब क्योंकि Ravindra Singh Bhati भी राजपूत हैं और राजपूत कैसे नाराज हैं बीजेपी से, वो हम लोग पहले ही चर्चा कर चुके हैं।
हम्म। अब अब वही सब चीज़ घूमती है, तभी सरकार के लिए समस्याएं आती हैं। ये जो समस्याएं आती हैं ना, ये इसी चक्कर में आती हैं, इसीलिए वो एक्टिव करना पड़ेगा।
चलिए सर, अब देखिए harish choudhary भी को भी धमकी।
harish choudhary, बिल्कुल, harish choudhary भी उसी में शामिल हैं, लेकिन उसमें वो एंगल नहीं है, लेकिन इसको डीजीपी तक पूरी फाइल होगी और इस पर काम हो रहा होगा।
जी चलिए सर, देखिए सुखदेव सिंह गोगामेड़ी के हत्यारे बाद में पकड़े गए, खैर उनके घर पे बुलडोजर भी चला, लेकिन वो डर Rajasthan में अभी नहीं दिख रहा है। जो डर कहा जाए यूपी को लेकर एक ट्रेंड सेट किया जा रहा था Rajasthan में, वो डर अभी नहीं दिख रहा है। लगातार बड़े बड़े नेताओं को, इससे पहले हनुमान बेनीवाल को भी धमकी मिली थी और भी कई कांग्रेस के युवा विधायक जो हैं उनको भी धमकी मिली थी।
ठीक है,
तो देखिए अब इस पे Rajasthan पुलिस, क्योंकि भजन लाल शर्मा जी के ही हाथ में है, अब उस पर क्या कुछ बड़ा एक्शन होता है, क्या कुछ कार्रवाई होगी, क्या कुछ एक्शन होगा वो आपको ज़रूर बताएंगे।
आगे तो हम लोग एक एक
बाकी Ameen Khan और Ganesh Ghogra के बारे में आपको बता दिया, कांग्रेस में क्या कुछ होगा वो वो भी अपडेट आपको पहुंचाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बाकी पच्चीस सीटों का रिजल्ट और डेली आपसे डिस्कस करेंगे कि कहाँ पर वोट के लिहाज से, कहाँ पर जातिगत लिहाज से, कहाँ पर किस समीकरण के साथ किसका पक्ष मजबूत हो रहा है।
आकलन हम लोग।
सर्वे सर्वे जो होगा, जो हमारा एक आकलन होगा वो सटीक होगा, ये गारंटी है। नमस्कार।